आमोस अध्याय सात, विनाश के तीन दर्शन, टिड्डियाँ। परमेश्वर यहोवा ने मुझे यह दिखाया और मैं क्या देखता हूँ कि उसने पिछली घास के उगने के आरंभ में टिड्डियाँ उत्पन्न की और वह राजा की कटनी के बाद की पिछली घास थी। जब वे घास खा चुकी तब मैंने कहा, हे परमेश्वर यहोवा, क्षमा कर, नहीं तो याकूब कैसे स्थिर रह सकेगा? वह वह कितना निर्बल है। इसके विषय में यहोवा पछताया और उसने कहा, ऐसी बात अब न होगी। आग। परमेश्वर यहोवा ने यह दिखाया और क्या देखता हूँ कि परमेश्वर ने आग के द्वारा मुकदमा लड़ने को पुकारा और उस आग से महासागर सूख गया और देश भी भस्म होने लगा। तब मैंने कहा, हे परमेश्वर, रुक जा, नहीं तो याकूब कैसे स्थिर रह सकेगा? वह कैसा निर्बल है। इसके विषय में भी यहोवा पछताया और परमेश्वर यहोवा ने कहा, ऐसी बात फिर न होगी। साहुल। उसने मुझे यह भी दिखाया, मैंने देखा कि प्रभु शाहुल लगाकर बनाई हुई किसी दीवार पर खड़ा है और उसके हाथ में साहुल है। यहोवा ने मुझसे कहा, हे आमोस, तुझे क्या देख पड़ता है? मैंने कहा, एक शाहुल। तब परमेश्वर ने कहा, देख, मैं अपनी प्रजा इज़राइल के बीच में साहुल लगाऊंगा। मैं अब उनको नहीं छोड़ूंगा। इसहाक के ऊंचे स्थान उजाड़ और इज़राइल के पवित्र स्थान सुनसान हो जाएंगे और मैं यारोबाम के घराने पर तलवार खींचते हुए चढ़ाई करूंगा। आमोस और अमाशा। तब बेतेल के याजक अमाशा ने इज़राइल के राजा यारोबाम के पास कहला भेजा, आमोस ने इज़राइल के घराने के बीच में तुझसे राजद्रोह की गोष्ठी की है। उसके सारे वचनों को देश नहीं सह सकता, क्योंकि आमोस यूं कहता है, यारोबाम तलवार से मारा जाएगा और इज़राइल अपनी भूमि पर से निश्चय बंधुआई में जाएगा। तब अमाशा ने आमोस से कहा, हे दर्शी, यहाँ से निकलकर यहूदा देश में भाग जा और वहीं रोटी खाया कर और वहीं भविष्यवाणी कर, परंतु बेतेल में फिर कभी भविष्यवाणी न करना, क्योंकि वह राजा का पवित्र स्थान और राजनगर है। आमोस ने उत्तर देकर अमाशा से कहा, मैंने तो भवि मैं न तो भविष्यवक्ता था और न भविष्यवक्ता का बेटा, मैं तो गाय बैल का चरवाहा और गुल्लर के वृक्षों का छांटने वाला था। और यहोवा ने मुझे भेड़ बकरियों के पीछे पीछे फिरने से बुलाकर कहा, जा मेरी प्रजा इज़राइल में भविष्यवाणी कर। इसलिए अब तू यहोवा का वचन सुन। तू कहता है, इज़राइल के विरुद्ध भविष्यवाणी मत कर और इसहाक के घराने के विरुद्ध बार बार वचन मत सुना। इस कारण यहोवा यूं कहता है, तेरी स्त्री नगर में वेश्या हो जाएगी और तेरे बेटे बेटियां तलवार से मारी जाएंगी और तेरी भूमि डोरी डालकर बांट दी जाएगी और तू आप अशुद्ध देश में मरेगा और इज़राइल अपनी भूमि पर से निश्चय बंधुआई में जाएगा। Thank you.